नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं श्रुति दुबे मिश्रा आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ KA Academy के Facebook page and YouTube channel पर। आप सबको नए साल की बहुत बहुत बधाई। Happy new year to all of you. एक नया साल, एक नया दिन, नया महीना, और इस नए महीने के साथ हम क्या करते हैं? सबसे पहला काम, नए नए रेजोल्यूशन बनाना। और जनरली हम उसको फर्स्ट डे करना भी चाहते हैं, क्योंकि याद है मम्मी हमेशा कहती थी कि जो साल के पहले दिन करते हो वही पूरे साल करते हो। तो हम चाहते थे कि जो भी हम रेजोल्यूशन लें उसको साल के पहले दिन ज़रूर करें और उसको अपनी हैबिट बना लें। लेकिन एक स्टडी के अनुसार सिर्फ 46% लोग अपने रेजोल्यूशन को फॉलो करते हैं और उसमें से सिर्फ 4% लोग अपने रेजोल्यूशन को एक्चुअल में पाते हैं। तो क्या रेजोल्यूशन बनाना वर्थ है? क्या रेजोल्यूशन लेना सिर्फ एक गिमिक रह गया है? क्या हमें उसके लिए काम करना चाहिए? जनरली कुछ लोग पीछे भी हट चुके हैं कि अब हम बनाएंगे ही नहीं क्योंकि हम पूरा कर ही नहीं पाते। तो आज हम यही सारी बातें डिस्कस करेंगे और अगर आपको जानना है कि आप अपना रेजोल्यूशन क्यों नहीं पूरा कर पाते या कैसे पूरा कर सकते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर अच्छा लगे तो like, share एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो ये जो पैटर्न है हमारा नया स्टार्ट करने का पर्टिकुलर डे में, ये पैटर्न एक्चुअली 1860s में ही डिस्कवर हो गया था, जब लोग त्यौहार के या फिर सीज़न के पहले दिन कुछ नया करना चाहते थे। एक कैलेंडर डेट, बेसिकली वो एक कैलेंडर डेट लेते थे, इंग्लिश कैलेंडर डेट, और उसके अकॉर्डिंग ही काम करना शुरू कर देते थे, जनरली फर्स्ट जनवरी। तो ये कुछ नया नहीं है, ये बहुत पुराना है। 1860 से ये ट्रेंड, 60, 63 से ये ट्रेंड चलता आ रहा है। लेकिन अब क्यों हम फॉलो नहीं कर पाते? और यही नहीं, हार्वर्ड में भी एक स्टडी हुई थी फ्रेश स्टार्ट इफेक्ट की, जहाँ पर कुछ लोगों को एक गोल दिया गया ईमेल के थ्रू, लेकिन वो गोल उन्हें या तो कुछ इंटरेस्ट नहीं लगा या बहुत लोग वहाँ नहीं आए वो गोल पूरा करने के लिए। और कुछ लोगों को एक डेट दी गई, first day of spring, and you won't believe it shows much better results than the email reminders. तो फ्रेश स्टार्ट इफेक्ट एक्चुअली एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट है जो हमारे ब्रेन में वर्क करता है कि साल के पहले दिन हम, और जनरली कैलेंडर डेट, क्योंकि हमारे सबका न्यू ईयर अलग-अलग दिन होता है, लोग कई कम्युनिटीज़ कई अलग-अलग दिन न्यू ईयर बनाते हैं, लेकिन फर्स्ट जनवरी एक ऐसी डेट है जो हम सबके लिए कॉमन है और हम उस दिन एक नया साल स्टार्ट करते हैं और हम चाहते हैं कि उस दिन हम कुछ नया करें। तो क्या हमें ये करना चाहिए और हम अनसक्सेसफुल क्यों होते हैं? आपको पता है हमारी ह्यूमन टेंडेंसी है, हम एक दिन में ही पूरा कुतुब मीनार बनाना चाहते हैं, हम एक एक ईंट नहीं रखते, हम चाहते हैं बस आज हम सोचें और कल हम करना शुरू कर दें। आज हमने सोचा है, जिसने कभी बुक नहीं पढ़ी, जिसको हैबिट नहीं है बुक पढ़ने की, हम क्या सोचते हैं, इस महीने तो हम कम से कम दस बुक्स पढ़ लेंगे। आपकी हैबिट नहीं है एक बुक पढ़ने की भी, लेकिन आपने दस बुक की हैबिट बना ली, तो क्या आप वो कर पाएंगे?
तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे रेजोल्यूशन के साथ होती है कि हम एक ही दिन में सब कुछ करना चाहते हैं। जनरली हमारे रेजोल्यूशन होते क्या हैं? वेट लूज़ करना, बुक्स पढ़ना, ज़्यादा प्रोडक्टिव होना। लेकिन कैसे, कितना, ये सारी चीज़ें हम कभी भी डिस्कस नहीं करते। जब भी आप अपना रेजोल्यूशन बनाइए, उसको छोटे छोटे स्टेप्स में बांटिए, उसको एक्चुअल डेफिनेशन दीजिए कि आखिर आप करना क्या चाहते हो, क्योंकि कुछ भी एक ही दिन में नहीं बनता। आपने वो स्टोरी सुनी है जहाँ एक हाथी का छोटा बच्चा रहता है और उसको एक रोप से एक जगह बांध दिया जाता है और वो उसके चारों तरफ घूमता रहता है, पर वो जब थोड़ा बड़ा होता है और वो पूरा हाथी बन जाता है और उसका मालिक उसको वहीं से बांध के रखता है, पर उसको कहीं पर बांधता नहीं है, सिर्फ वो रोप उसके गले में डालता है और वो वहीं चारों तरफ घूमता रहता है। तो लोग देख के बड़े परेशान हो जाते हैं कि भाई ये क्या है, ये हाथी है, जा सकता है, ये जाता क्यों नहीं है? तो वो उसकी हैबिट बन चुकी रहती है वहीं घूमने की, क्योंकि उसने अपना माइंडसेट बना लिया है कि मैं यहाँ से आज़ाद नहीं हूँ, मैं यहीं पर घूमता रहूँगा। तो ये हमारा भी माइंडसेट हो गया है कि हम आज ही डिसाइड करके और कल अचीव कर लेंगे। ये नहीं हो सकता। हमें अपने आप को इस बंधन से आज़ाद करना पड़ेगा। हम कुछ भी करें उसको छोटे छोटे स्टेप्स में बांटें, उस छोटे छोटे स्टेप्स के लिए छोटे छोटे गोल्स तैयार करें और फिर देखिए आप उस बंधन को तोड़ पाते हैं या नहीं। दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जो भी हमारे रेजोल्यूशन होते हैं, जो भी हमारे गोल्स होते हैं, जनरली क्यों बनाते हैं पता है? क्योंकि हमारे पास सोसाइटी का बहुत प्रेशर रहता है, स्पाउस का प्रेशर रहता है, फ्रेंड्स का प्रेशर रहता है, पेरेंट्स का प्रेशर रहता है, किसी भी चीज़ का प्रेशर रहता है। तो हम क्या करते हैं, प्रेशर में ले तो लेते हैं, अच्छा मेरे फ्रेंड ने इतनी बुक्स पढ़ना स्टार्ट की, मुझे ही बुक पढ़ना है क्योंकि उसके बड़ा उसके नॉलेज है तो मुझे ही पढ़ना है। अच्छा उसने इतना वेट लूज़ कर लिया, बड़ी स्मार्ट दिख रहे हैं तो मुझे भी स्मार्ट दिखना है, मुझे भी वेट लूज़ करना है। ऑफिस में कोई बहुत अच्छे स्किल डेवलप करें तो मुझे भी करना है। लेकिन कभी आप ये सोचते हैं कि अगर ये सारे रेजोल्यूशन आप किसके लिए बना रहे हो, अपने लिए बना रहे हो या दूसरों के लिए बना रहे हो? जब आप कोई काम दूसरों के लिए करते हो ना, तो एक स्टेज पे जाके आप रुक जाते हो। ये एक चाइल्ड साइकोलॉजी है। जब छोटा बच्चा कोई काम नहीं करता तो हम उसे क्या कहते हैं, कल लो तुम्हें एक चॉकलेट देंगे, कल लो तुम्हें घुमाने ले जाएंगे, अगर तुम फर्स्ट आ गए तो तुम्हारे लिए गिफ्ट ले आएंगे। तो वो पढ़ता इसलिए नहीं कि उसको फर्स्ट आना होता है, वो क्योंकि वो बच्चा है, उसको नहीं समझ में आता कि अभी आके जाके क्या रैट रेस है, मुझे कहाँ पर जाना है। मम्मी ने या पापा ने उसको कह रखा है कि तुमको एक गिफ्ट दिलाएंगे, तो वो उस गिफ्ट के लिए मेहनत करता है। तो क्यों नहीं हम अपने गोल्स अपने लिए सेट करते हैं? क्यों नहीं हम ये सोचते हैं कि अगर हम बुक्स पढ़ेंगे तो हमारी नॉलेज अपग्रेड होगी, अगर हम कोई स्किल्स सीखेंगे तो वो हमें करियर में आगे ले जाएगा, ना कि किसी और को।
तो जब आप अपने लिए सोचोगे, जब आप अपने गोल अपने लिए बनाओगे, अपने लिए डिसाइड करोगे, तो वो कहीं ना कहीं आपकी पूरी पर्सनालिटी को इम्प्रूव करेगा। ना कि दूसरों के लिए बनाओगे तो वो आप कहीं ना कहीं जाके थक जाओगे। सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो भी आप गोल बनाइए अपने लिए बनाइए, उसको डिस्क्राइब कीजिए, उसको छोटे छोटे स्टेप्स में बांटिए। जब भी आप थोड़ी सी कामयाबी पाइए, अपने आप की तारीफ़ करना मत भूलिए, क्योंकि वो आपको हमेशा मोटिवेट करेगा। भले ही दूसरे करें ना करें, आप अपनी तारीफ़ खुद ज़रूर करिए। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, एरर और फेलियर्स की जगह ना रखना। हम क्या सोचते हैं कि हम जो स्टेप लेंगे उसमें सक्सेसफुल तो होंगे ही, क्योंकि हम जब भी कोई इंस्पिरेशनल स्टोरी पढ़ते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं, उसने ये छोटा सा बिजनेस स्टार्ट किया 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 और वो एक बहुत बड़ा आदमी बन गया। पिक्चर्स मूवीज़ में भी हम यही देखते हैं कि एक छोटा सा बंदा तीन साल में पाँच सौ करोड़ का मालिक बन जाता है पचास रुपये से। तो जब वो पचास रुपये से पाँच सौ करोड़ का मालिक बनता है तो वो ये नहीं दिखाता कि कहीं पर वो फेल हुआ है, हमेशा सक्सेस दिखाते हैं। तो हमारे दिमाग में भी यही बैठ गया कि बस नहीं, अगर हमें सक्सेस नहीं मिली, अगर हमने जो भी किया उसमें सक्सेस नहीं मिली तो बेकार है ये, ये प्लान ही बेकार है। अपने एरर्स और फेलियर्स और सेटबैक्स के लिए जगह ज़रूर छोड़िए, क्योंकि अगर एरर्स और फेलियर्स नहीं हो रहे हैं तो यानी आपकी डेवलपमेंट नहीं हो रही है। आप डेवलप करते हो तभी जब आप कुछ नया सीखते हो, आप ग्रो करते हो तभी जब आप कुछ नया सीखते हो, और नया सीखोगे तो आप गलती करोगे। तो अपने एरर और फेलियर्स के लिए जगह छोड़िए, उन्हें एक्सेप्ट कीजिए। जगह छोड़ने का मतलब कि एक्सेप्ट करना, उन्हें एक्सेप्ट करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप वो एक्सेप्ट करना पहले से ही, अगर आपने माइंड में ये नहीं बना रखा है कि ये फेलियर्स हमें यहाँ तक पीछे ले आ सकता है या इस फेल की वजह से हमें प्लान भी अडॉप्ट करना पड़ सकता है, तो आप सक्सेस नहीं पा सकते। एक बहुत अच्छी टेक्निक है स्मार्ट टेक्निक, उस टेक्निक का नाम ही स्मार्ट है, जिसको आप अपने गोल्स किसी भी प्रोफेशनल, पर्सनल, कभी भी आप अप्लाई कीजिए, you will always get succeeded. S M A R T, S is for specific. अपने गोल्स कितने हैं उसे स्पेसिफिक रखिए। फॉर एग्जाम्पल, आपने सोचा है कि आप अपने टू आवर का स्क्रीन टाइम बंद कर दोगे, ठीक है, आपका गोल है कि आप अपना स्क्रीन टाइम कम कर दोगे, लेकिन स्क्रीन टाइम जो दो घंटे आपने कम कर दिया उसमें आप करोगे क्या? तो बेटर अगर आप ये सोचो कि आप अपना दिन का दो घंटा अपनी किसी हॉबी के लिए दोगे या किसी ऐसी चीज़ के लिए जो आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाता है, तो वो ज़्यादा अच्छा है रादर देन ये कि आप दो घंटे स्क्रीन टाइम कम कर दोगे। क्योंकि क्या होगा, आप एक दिन करोगे स्क्रीन टाइम कम, दो दिन स्क्रीन टाइम कम करोगे, तीसरे दिन आपके पास कोई काम नहीं तो आप फिर से उसी स्क्रीन टाइम में चले जाओगे। लेकिन अगर आप उस दो घंटे में अपना कुछ वर्क करते हो तो आप अपने आप स्क्रीन टाइम को दूर करके अपने वर्क में रहोगे। तो you should be more specific for your goal कि आपको एक्चुअली स्पेसिफिकली करना क्या है। सिर्फ दो घंटे स्क्रीन टाइम करना है या दो घंटे में कुछ प्रोडक्टिविटी भी लानी है अपने अंदर। तो सबसे पहला हमारा है बी स्पेसिफिक।
And then M stand for measurable. आपका जो भी गोल हो वो मेजर्ड होना चाहिए, क्योंकि अगर वो मेजर्ड नहीं है, आपने कहा मैं बुक्स पढ़ूंगा और आपने ऑनलाइन शॉपिंग की, क्योंकि ऑब्वियसली अभी कोरोना चल रहा है तो प्लीज़ बाहर मत जाइएगा बुक्स लेने। आपने ऑनलाइन शॉपिंग की और उसको चार पांच अच्छे अच्छे राइटर्स की बुक्स मंगा ली, लेकिन अभी आपने सोचा नहीं है कि आप कितनी बुक्स पढ़ोगे, कितने आवर्स आप अपनी बुक्स को दोगे, तो वो कैसे आप मेजर करोगे। आप अगर ये सोचोगे कि मैं हर दिन दो घंटे बुक्स पढ़ूंगा और मैं एक बुक्स को हार्डली पंद्रह दिन में या बीस दिन में, एक महीने में ख़त्म कर लूँगा, फिर मैं दूसरी बुक स्टार्ट करूँगा हर दो घंटे से, तो मेरे पास ये फाइव बुक्स हैं जिन्हें मुझे इस फाइव मंथ्स में कंप्लीट करनी है। और अगर आप हैबिट बनाओगे तो शायद थ्री या फोर मंथ्स में भी कंप्लीट कर लोगे। लेकिन सिर्फ बुक्स की भीड़ ले आके लगा देना और फिर नहीं पता है कि कितना टाइम देना है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप मेजर नहीं करोगे तो आपके पास बहुत काम निकल कर आएंगे। जैसे ही आप अपना रेजोल्यूशन बनाओगे, जैसे ही अपना गोल बनाओगे, आपके पास इतने सारे वर्क्स निकल के आएंगे कि आपको लगेगा कि अरे मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, मैंने फालतू में ये गोल बना लिया। तो अगर जब आप अपना गोल बना रहे हो तो उसे मेजर कीजिए, किसी भी टाइम के पर्पज़ से या टाइम के अकॉर्डिंग या मनी के अकॉर्डिंग, जिस तरह से भी आपको मेजर करना है उस तरह से। Then A, A start for attainable, ऐसा कुछ जो अटेन करें। अब अगर मुझे चाहिए कि इस साल तो मैं वाइट हाउस खरीद के रहूँगा, तो अगर आपके पास पैसे भी आ जाएंगे तो आप वाइट हाउस तो नहीं खरीद पाएंगे। तो ऐसी चीज़ें जो अटेनेबल हो। आपका दो महीने बाद, तीन महीने बाद बोर्ड का एग्ज़ाम है और आपने आज रेजोल्यूशन बना लिया है कि आज से मुझे जिम करने जाना है एक घंटा रोज़, तो क्या आप अटेन कर पाओगे? और ये चीज़ हमारे नेक्स्ट पॉइंट को भी लिंक करती है, रिलेवेंसी, क्योंकि जो रिलेवेंट है वही अटेनेबल है। आप कोई ऐसी चीज़ बना लेते हो जो रिलेवेंट है ही नहीं। आप एक प्रोफेशनल हो और आप सोचते हो कि और मंथ क्लोजिंग और मार्च में आपकी कंपनी की क्लोजिंग होने वाली है और आप चाहते हो एक बढ़िया सी हॉलीडे ट्रिप पे जाना, जिसके लिए आपने शायद सेविंग भी की होगी, और आपको याद है इस बार तो मुझे इसी महीने में हॉलीडे ट्रिप पे जाना है, और हॉलीडे ट्रिप के बाद आने के बाद आपको एक टर्मिनेशन लेटर मिल जाए, तो इज़ इट रिलेवेंट? तो जो रिलेवेंट है उसको अडॉप्ट कीजिए और तभी आप वो अटेनेबल भी बना पाएंगे। And last but not the least, be time sensitive. समय जो कि हम सबके पास बहुत ही लिमिटेड है, उसके अकॉर्डिंग ही काम कीजिए। क्योंकि याद है आपको, जब आपके असाइनमेंट्स की लास्ट डेट होती थी तो आपके असाइनमेंट्स यूँ हो जाते थे। जब आपकी प्रोजेक्ट की डेडलाइन होती है तो आप उसे फटाफट पूरा कर लेते हैं। लेकिन अगर किसी असाइनमेंट को दे के और टीचर भूल जाए तो पक्की बात है कि वो असाइनमेंट आप नहीं करेंगे। लेकिन अगर असाइनमेंट की लास्ट डेट है उस दिन तो असाइनमेंट हो ही जाता है। तो अगर आपको अपना असाइनमेंट, लाइफ का कोई भी असाइनमेंट आपको पूरा करना है तो अपनी डेडलाइंस ज़रूर रखिए। तो smart technique is very much applicable in the practical life.
बहुत अच्छी टेक्निक है जिसको आप यूज़ करके अपनी लाइफ के प्रोफेशनल या पर्सनल या जो भी गोल्स आप सेट कर रहे हो लाइफ में, आप अच्छे से अचीव कर सकते हो। जब आप कोई गोल बनाते हो तो आप उसे शेयर ज़रूर करिए। आजकल शेयरिंग का ज़माना चल रहा है, क्योंकि पता है जंगल में जब कोई पेड़ गिर जाता है या कुछ हो जाता है तो किसी को नहीं पता चलता, लेकिन अगर आपके नेबरहुड में कोई पेड़ गिर जाए या रास्ते में कोई पेड़ गिर जाए तो उससे आप अफेक्ट होते हो। तो ये थोड़ा सा वियर्ड आइडिया भी है, लेकिन शेयर उन्हीं के साथ करिए, क्योंकि जब आप शेयर करते हैं तो लोग आपको जज करना भी स्टार्ट कर देते हैं। जो आप शेयर करते हो तो कहीं ना कहीं आपको मोटिवेट करता है और कहीं ना कहीं आपको गिल्ट भी देता है कि अगर मुझसे ये नहीं हो तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, जो कि बहुत लोग सोचते हैं। लेकिन ठीक है, थोड़ा बहुत कंपटीशन अपने आप से भी रखना चाहिए। आप उन लोगों से गोल्स शेयर कीजिए जिनके पास भी सिमिलर गोल्स हैं, जिनकी जर्नी कहीं ना कहीं आपको मोटिवेट करती है और जिनकी जर्नी कहीं ना कहीं आपसे पूरी भी हो सकती है। तो जब ऐसे लोग, क्योंकि जब आप डिस्कस करोगे, शेयर करोगे तो नए नए आइडियाज़ मिलते हैं और हो सकता है आपको कुछ ऐसे सॉल्यूशंस मिल जाएं जहाँ पर आपके, आपका जो रास्ता है वो बहुत ईजी हो जाए। तो उन लोगों के साथ ही शेयर कीजिए जो आपको पॉजिटिव राय दें, क्योंकि कहते हैं ना, निंदक नियरे राखिए। क्योंकि जब आप कुछ ऐसे लोग जो आपको जज भी कर रहे हैं उनको पास में रखेंगे तो आप अपने आप को ज़्यादा एनालाइज कर पाएंगे, ज़्यादा लॉजिकल वे में सोच पाएंगे। एंड you know इसके साथ साथ थोड़ा सा अपग्रेड भी हो जाते हैं, थोड़ा सा अपने आप को ऑटोमेट भी कर लेते हैं। आजकल हमारे पास इतने सारे ऐप हैं और इतने सारे फीचर्स हैं जिनमें हम अपने माइलस्टोन्स रिकॉर्ड कर सकते हैं, जिनमें हम अपने टारगेट सेट कर सकते हैं, जो हमें टारगेट अचीव करने में हेल्प करते हैं। तो let's upgrade yourself. Mobile तो आजकल हम सभी यूज़ करते हैं, तो क्यों ना हम कुछ ऐसी चीज़ें उसमें यूज़ करें जो हमारे लिए सच में यूज़फुल हो। And last but not the least, review your task. जो भी आपका टास्क है उसको रिव्यू करते रहिए, उसको रिटर्न में लिखिए, क्योंकि कहते हैं रिटर्न गोल्स कहीं ज़्यादा पूरे होते हैं वो सिर्फ बोलने से। क्योंकि जब आपके गोल्स लिखे रहते हैं ना तो वो आपको रिव्यू करने में बहुत ईजी हो जाता है। और साथ ही साथ वो गोल्स में अगर कहीं पर भी बाउंस बैक आता है या कहीं पर भी आप पीछे जा रहे हो तो आप उसे चेक कर सकते हो। तो अपने गोल्स को लिखिए, उन, उनके अंदर छोटे-छोटे गोल्स को लिखिए और टाइमली उनको रिवाइज करते रहिए। आप वो मंथली भी कर सकते हो, वीकली भी कर सकते हो, डेली भी कर सकते हो, जैसे भी। लिखने से आपकी प्रोडक्टिविटी सच में बढ़ती है, ये प्रूवन फैक्ट है। क्योंकि आप जब कोई चीज़ बोल देते हो तो वो शायद कहीं चला जाता है, आपके आसपास घूम के निकल जाता है। और जब आप लिख के रखते हो तो आप उसे हमेशा याद रखते हो और अपने गोल्स की तरफ बढ़ते रहते हो। तो हमेशा अपने गोल्स को लिख के रखिए, उनको छोटे-छोटे स्टेप्स को भी लिख के रखिए और उन्हें रिव्यू करते रहिए। और अगर आपने टेन परसेंट भी अपना गोल्स पा लिया है तो ये फेलियर नहीं है। अगर आप 80 परसेंट पा लेते हैं तो आप तो मोस्ट सक्सेसफुल हो। अगर आपने 10 परसेंट इस साल किया तो 10 परसेंट नेक्स्ट साल कर लेंगे, और अगर आपने 80 परसेंट किया है तो 20 परसेंट फेब्रवरी नेक्स्ट फेब्रवरी तक कर लेंगे। तो इट्स टोटली फाइन, क्योंकि जो रेजोल्यूशन आप बनाते हो वो आप अपने वैल्यू एडिशन के लिए बनाते हो, अपनी ग्रोथ के लिए बनाते हो। तो अगर मतलब आपकी पर्सनालिटी में छोटे-छोटे भी चेंज हो रहे होते हैं तो इसका ये मतलब है कि आप इम्प्रूव हो रहे हो, and that is more important. तो इस साल न्यू ईयर Resolution बनाइए, लेकिन उसे ज़रूर पूरा कीजिए। तो खुश रहिए, खिलखिलाते रहिए, ज़िंदगी जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, सावधान रहिए। मैं श्रुति दुबे मिश्रा मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।